दोस्तों यार आज हम बात करने वाले हैं Coocaa की तरफ से आने वाले 50 inch ultra HD 4K LED smart TV के बारे में। इसका जो स्क्रीन साइज़ है काफ़ी बड़ा है, 4K resolution के साथ आता है और आप सभी को जो इसकी प्राइस देखने को मिलती है काफ़ी यहाँ पे अफोर्डेबल है और काफ़ी कम प्राइस है इस टीवी की। सो आप सभी को इसी टीवी की कंप्लीट डिटेल्स इसी जो है वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पे जो है 4K की रेजोल्यूशन आपको देखने को मिल जाती है इसी टीवी में। आप एंजॉय कर पाओगे 4 टाइम्स बेटर रेजोल्यूशन किसी भी आपके जो है एच डी टीवी के स्क्रीन से इसमें। और 4K की रेजोल्यूशन तो मिलती है, वहीं पे सुपर ब्राइट का यहाँ पे पैनल भी दिया गया है, तो ब्राइटनेस भी काफ़ी यहाँ पे आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। शार्पनेस वगैरह यहाँ पे क्लैरिटी वगैरह जो है अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। वहीं पे बेजल जो है इस टीवी के वो थिन ही देखने को मिलेंगे एंड इस टीवी में ट्रॉक्यूलस एक्सट्रीम पिक्चर इंजन दिया गया है, जिसकी मदद से यहाँ पे जो कलर का प्रोडक्शन है, रिप्रोडक्शन है, वो काफ़ी अच्छा रहता है। वाइब्रेंट कलर्स यहाँ पे दिखेंगे आपको बड़ी सी स्क्रीन पे। तो आप जो भी यहाँ पे कंटेंट आप देख रहे हो टीवी पे, काफ़ी यहाँ पे जो है वाइब्रेंट कलर्स के साथ दिखता है एंड क्वालिटी अच्छी रहती है पिक्चर की। वहीं पे डेडिकेटेड netflix का बटन भी मिल जाता है इसके टीवी पे, आई I mean mean, इसके रिमोट पे, जहाँ से जो है आप टीवी में आराम से एक ही क्लिक से जो है netflix के एप्लीकेशन को लॉन्च कर सकते हो। एच डी आर टेन का भी सपोर्ट मिलता है, तो यहाँ पे एच डी आर के जो कंटेंट वगैरह होते हैं वो आप एंजॉय कर पाओगे। डी टी एस साउंड का सपोर्ट मिलता है, ट्रू सराउंड का यहाँ पे एक्सपीरियंस होगा आप सभी को, क्योंकि ये फीचर इसके स्पीकर्स में दिया गया है। ट्वेंटी वाट का आउटपुट मिलता है। इस टीवी में हम सभी को मीराकास्ट का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप अपने जो है फ़ोन एंड टैबलेट को इसके स्क्रीन के साथ जो यहाँ पे स्क्रीन मिररिंग कर पाओगे और जो भी कंटेंट है गेमिंग वगैरह कर रहे हो वो भी आराम से जो है बड़ी सी स्क्रीन पे कर पाओगे अपने फ़ोन के ज़रिए ही। वहीं पे एंडलेस एंटरटेनमेंट मिलेगा, क्योंकि netflix एंड यहाँ पे प्राइम वीडियो जैसी एप्लीकेशंस इसमें देखने को मिल जाती हैं, यूट्यूब भी मिलता है। सो यहाँ पे आप सभी को ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स भी मिलते हैं। जो वीविंग एंगल इसका वो 178 डिग्री का है, वाइड वीविंग एंगल यहाँ पे जो है दिया गया है। और वहीं पे ए प्लस का ग्रेड पैनल इसमें देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप जो है क्लियर यहाँ पे वाइब्रेंट वीविंग एक्सपीरियंस एंजॉय कर पाओगे। एंड ए प्लस का जो है यहाँ पे ग्रेट पैनल है, तो कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छी देखने को मिलेंगे एंड क्लैरिटी जो है पिक्चर में बनी रहती है। वहीं पे पावरफुल परफॉर्मेंस इसमें देखने को मिल जाएगा, क्योंकि आर्म कॉर्टेक्स 1.2 गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर का प्रोसेसर मिलता है, जो कि डिलीवर करता है हाई स्पीड की परफॉर्मेंस को एंड लैग फ्री मल्टीटास्किंग वगैरह भी आप यहाँ पे कर पाओगे। एंड वहीं पे इस टीवी में सेराफिक ब्राउज़र दिया गया है, जिसकी मदद से जो है आप यहाँ पे कंटेंट वगैरह को क्विकली सर्फ कर पाओगे। बात करें इसके जो है हार्डवेयर की, तो यहाँ पे जो है आपको क्वाड कोर का प्रोसेसर तो मिलता ही है। टोटल वन जी बी की ram मिलेगी, फोर जी बी की जो है इंटरनल स्टोरेज मिलती है, netflix, YouTube and prime video जैसे एप्लीकेशंस मिल जाते हैं। एंड इस टीवी में डिज्नी प्लस हॉटस्टार नहीं दिया गया है, क्योंकि ये जो है एक लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो यहाँ पे आप सभी को जो है जो एप्लीकेशंस मैंने बताया वही आपको देखने को मिलते हैं। और भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स की एप्लीकेशंस है, जैसे हंगामा, यप टी वी, बिग स्टार मूवीज़, बहुत सारी एप्लीकेशंस और भी मिल जाती हैं आपको। वहीं पे ईथरनेट आर जे फोर फाइव का भी पोर्ट मिलता है, स्क्रीन मिररिंग आप इजीली कर पाओगे एंड बिल्ट इन वाईफाई के साथ आता है। टोटल तीन एच डी एम आई के पोर्ट्स मिलेंगे, दो यू एस बी के पोर्ट्स मिल जाते हैं एंड जो है यहाँ पे जो पावर इसका कंजम्पशन है वो वन ट्वेंटी वाट्स का है। वहीं पे बात करें इसके प्राइस की तो twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees का ये टीवी है एंड आप सभी को काफ़ी अच्छे अफोर्डेबल प्राइस पे ये देखने को मिल रहा है। अगर आप सभी चाहते हैं कि बड़ा सा टीवी खरीदा जाए एंड प्राइस भी कम हो तो आप इसके साथ जा सकते हैं। इसका लॉन्च ईयर जो टू थाउजेंड नाइनटीन है, सो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लेना कि आपको ये टीवी खरीदना है कि नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।